नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार Humanities Adda247 पर। मैं आपका इंग्लिश एजुकेटर आदित्य भैया आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपकी अपनी क्लास Vocab Express के थर्टी फर्स्ट एडिशन में, थर्टी फर्स्ट एडिशन नहीं, थर्टी फर्स्ट सेशन में, ठीक है। तो आज के सेशन में हम क्या देखने वाले हैं? आज के सेशन में हम देखने वाले हैं सिनोनिम्स, और आप लोग कमेंट सेक्शन बाद में बताइएगा कि दस में से आपको कितने सही रहे। क्वेश्चन देखने में दस होंगे लेकिन आपको कई सारे वर्ड सीखने को मिलेंगे। तो आइए चलते हैं। और आज मेरी इस उंगली का कमाल आप लोग देखना, एक उंगली का कमाल दिखाऊंगा आपको। चलिए, पहला हमारे पास क्वेश्चन आया, he had a reputation of being prudent businessman. अब यहां पर आपसे पूछा जा रहा है भैया प्रूडेंट का मतलब बताओ, तो आपको क्या लगता है प्रूडेंट का मतलब क्या होता है? प्रूडेंट का मतलब होता है a person who is very careful. एक आदमी जो केयरफुल है उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम प्रूडेंट बोलते हैं। देख रहे हो उंगली कमाल, उंगली से भी लिख लेता हूं मैं। केयरफुल रहता है जो अपने बिजनेस में, जो काफी ज्यादा समझदारी से अपने डिसीजंस लेता है, ऐसे आदमी को हम प्रूडेंट बोलते हैं। अब ऑप्शंस देखते हैं, हमारे पास स्किलफुल है, हमारे पास वेल्दी है, हमारे पास केयरफुल है, हमारे पास डिसऑनेस्ट है। आपको क्या लगता है डिसऑनेस्ट तो कतई नहीं होगा, केयरफुल होगा, ऑप्शन नंबर सी। वेल्दी क्यों नहीं होगा? क्योंकि बेटा यहां पर केयर से मतलब है, यहां पर एक व्यक्ति जो जुडिशियस है, एक और बड़ा प्यारा सा वर्ड आपके सामने आ गया, जुडिशियस। जुडिशियस क्या होता है? जुडिशियस वो बंदा होता है जो अपने डिसीजंस में बहुत एप्ट होता है, बहुत कुशल होता है, ठीक है ना। स्किलफुल भी इसका सही आंसर नहीं होगा, option number C is absolutely correct. Next word देते हैं, हमारे पास क्या है? There was a sign post where the two paths converge. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये कन्वर्ज, है ना। आप परेशान हो सकते हो, कन्वर्ज का मतलब आपको लगेगा मिलना होता होगा शायद, है ना, मर्ज हो सकता है, इंटरसेक्ट हो सकता है। अब देखो यहाँ पर डाइवर्स और यहाँ पर देखो सेपरेट, ये दोनों एक दूसरे के सिनोनिम है, तो आप इनको क्या कर दोगे? एलिमिनेट कर दोगे। ऑप्शन नंबर ए कट गया, ऑप्शन नंबर डी कट गया, बचे ऑप्शन नंबर बी और सी। अब मीट होगा या इंटरसेक्ट होगा? अब देखो यहां पर आपको देखना पड़ेगा सेंटेंस की डिमांड क्या है। अगर मैं इस सेंटेंस को हटा दूं, केवल कन्वर्ज को लिख दूं, तो आपको option number B, option number C दोनों सही हो जाएगा। लेकिन चूंकि यहां पर सेंटेंस दिया हुआ है और ये एनडीए में दो हज़ार तेईस में पूछा गया क्वेश्चन है, नेशनल डिफेंस एकेडमी आप सभी जानते होंगे, डिफेंस में अगर आप जाने के लिए इंस्पिरेशन ले रहे हैं तो there was a sign post, sign post लगा हुआ है, वेयर द टू पाथ्स। अब दो रास्ते हमेशा क्या होते हैं, दो रास्ते मिलते नहीं, दो रास्ते एक दूसरे को काटते हैं जहां पर मिलते हैं, है ना। आपने चौराहा देखा, आपने तिराहा देखा, आपने दुराहा देखा, हर जगह काटते हैं, मिलते मिलाते नहीं है, तो आपको इंटरसेक्ट बोलना पड़ेगा, ऑप्शन नंबर बी, ना कि मर्ज, ठीक है ना। I think आपको क्लियर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बोल रहा है the violence erupted because of zealot. अब जिलॉट क्या होता है? ओवर एंथुसियाज्म होता है, जो हद से ज्यादा, अगर कोई अपने धर्म को लेकर के, अपने ओपिनियन को लेकर के ऑप्टिमिस्टिक है, सॉरी ओपिनियनेटेड है, बहुत ज्यादा, you know, बहुत ज्यादा क्या है, बहुत जिद्दी है कि बस जो मैंने बोल दिया वही सही है, ऐसे लोगों को हम क्या बोलते हैं? ऐसे लोगों को हम जिलॉट बोलते हैं। तो एंथुसियास्टिक नहीं सही होगा। अंतर क्या है बेटा? जिलॉट जो है ना एक निगेटिव कॉनोटेशन का वर्ड है। अब निगेटिव पॉजिटिव क्या होता है भैया? निगेटिव बोले तो जिसका जो अर्थ निकले थोड़ा सा निगेटिव निकले, भद्दा निकले, वो निगेटिव है जिलॉट। एंथुसियास्टिक आप जान गए पॉजिटिव वर्ड इसलिए गलत हो जाएगा। ब्रेव आपका पॉजिटिव वर्ड इसलिए गलत हो जाएगा। ये टिमिड और फैनेटिक, टिमिड का मतलब होता है कायर, ये भी गलत हो जाएगा। और आपके पास लास्ट में बचता है fanatic, option number D is absolutely correct, ठीक है ना। फैनेटिक क्या होता है? फैनेटिक और जिलॉट दोनों एक दूसरे के सिनोनिम है। इनका मतलब होता है जो बहुत ज्यादा अति उत्साही होता है अपनी चीजों को लेकर एकदम बस मैंने जो बोल दिया बोल दिया, है ना। जैसे कुछ लोग अपने धर्म को लेकर के बस मेरा धर्म महान है, ऐसा नहीं होता, बस मेरी भाषा महान है, ऐसे लोगों को बोलते हैं शॉविनिस्ट, जो अपनी चीज को बेहतर मानते हैं, दूसरों की चीजों को बेहतर नहीं मानते। आगे बढ़ जाते हैं।
अगला सेंटेंस है we should always try to maintain and promote communal amity. Communal यानी कि सांप्रदायिक, सांप्रदायिक क्या बढ़ाओगे भाई, सांप्रदायिक भाईचारा बढ़ाओगे तो फ्रेंडशिप, दोस्ती बढ़ाओगे। Option number C is absolutely correct. Bondage का मतलब जुड़ाव होता है, लेकिन यहाँ पर एमिटी का फ्रेंडशिप ही सही आंसर रहेगा। अंडरस्टैंडिंग का मतलब होता है समझदारी की, समझदारी नहीं, उसको बोलते हैं कि अंडरस्टैंडिंग, हमारे आपके बीच में जो बातचीत है वो सही से होती रहे, अंडरस्टैंडिंग सिंपल वर्ड है, बोलते हैं ना भैया किसी भी रिलेशनशिप में अंडरस्टैंडिंग की रोल प्ले करता है। कंटेंशन का मतलब बोन ऑफ कंटेंशन आपने सुना होगा, है ना, जो झगड़े की जड़ होती है उसको हम क्या बोलते हैं, बोन ऑफ कंटेंशन बोलते हैं। नेक्स्ट है many species of animals have become extinct during the last hundred years. सौ सालों में कई सारी जो एनिमल स्पीसीज हैं क्या हो गई, एक्सटिंक्ट, यानी कि विलुप्त हो गई हैं। विलुप्त एग्रेसिव नहीं होगा। स्कैटर्ड का मतलब फैल जाना होता है। फीबल का मतलब क्या होता है, वीक होता है, यानी कमजोर होता है। और option number B non existent, यानी कि जिनका विलुप्त हो गई है, जिनका अब एग्जिस्टेंस नहीं बचा, जिनका अस्तित्व अब खतरे में आ चुका है, उनको हम क्या बोलेंगे, एक्सटिंक्ट बोलेंगे या फिर नॉन एग्जिस्टेंट बोलेंगे। आइए नेक्स्ट हमारे पास वर्ड बोल रहा है true religion does not require one to proselytize through guile और फोर्स। एक जो असली धर्म होता है ना, वो कभी किसी दूसरे धर्म को, कभी दूसरे पंथ को ताकत से या फिर मजबूर करके बदलने की कोशिश नहीं करेगा, ट्रांसफॉर्म या कन्वर्ट करने की कोशिश नहीं करेगा। क्योंकि तुमने कभी नहीं देखा होगा कि कभी सिख लोगों को देखा हो तुमने कन्वर्ट करते फिर रहे हैं कि तुम सबके सब सिख बन जाओ, कभी हिंदुओं को नहीं देखा कन्वर्ट करते। अब मैं एक, बेटा तुम भी हिस्ट्री पढ़े होगे, पॉलिटी पढ़े होगे, तुमने भी अपने इतिहास को पढ़ रखा है, तो मेरे पास ऐसे इंसिडेंसेस बहुत कम है जहां पर सिखों ने या हिंदुओं ने ट्राई किया हो किसी और को दबा करके, डरा करके कि नहीं तुमको हिंदुइज्म स्वीकार करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। तो भैया जो ट्रू रिलीजन होते हैं ना, जो सच्चे धर्म है, उनको जरूरत नहीं है किसी को कन्वर्ट करने की। Option number D is absolutely correct. ठीक है जी, नेक्स्ट देख लेते हैं that the plan is both inhuman and, अब इनह्यूमन कैसा वर्ड है, निगेटिव है, अब एंड लगा हुआ है और दो कैसे शब्दों को जोड़ता है, एंड, एंड हमेशा दो एक ही समान शब्दों को जोड़ेगा, या तो पॉजिटिव पॉजिटिव या तो निगेटिव निगेटिव या तो न्यूट्रल न्यूट्रल, तो ये भी पक्का निगेटिव ही होगा, है ना। अब देख लो यहाँ पर कोई पॉजिटिव तो नहीं रखा हुआ है, एब्सर्ड एबनॉर्मल सारे निगेटिव है, ठीक है। अब देखो इनह्यूमन और प्रोपेस्ट्रस, प्रोपेस्ट्रस का मतलब क्या होता है, प्रोपेस्ट्रस का मतलब होता है रिडिक्यूलस, क्या होता है, रिडिक्यूलस, है ना, जो बहुत ही एब्सर्ड है, भद्दा है, बिजार है। तो option number C is absolutely correct. इसी का एक और सिनोनिम हो जाता है बिजार, क्या हो जाता है, bizarre. Option number C is absolutely correct without a doubt. ठीक है, आगे बढ़ जाए भाई। नेक्स्ट हमारे पास है the attitude of the western countries towards the third world countries is rather callous. Callous का मतलब क्या होता है, कैलस का मतलब होता है इनडिफरेंट। लिख लो सारे के सारे लिख लो तुम, ठीक है ना। कैलस का मतलब होता है इनडिफरेंट। अब इनडिफरेंट का क्या मतलब होता है अभी बताते हैं। कैलस का मतलब होता है अपैथेटिक। क्या बात है, उंगली कितनी कमाल की लिख रही है मेरी। <laughs> ठीक है, इनडिफरेंट और अपैथेटिक दोनों का मतलब होता है जब आपको किसी चीज से कोई लेना देना नहीं, आप उदासीन है। न्यूट्रॉन को देखा है ना आपने, देखा होगा एक वो जो होता है आ, क्या बोलते हैं कि एक एटम, तो उसमें इलेक्ट्रॉन चक्कर काट रहे होते हैं ना सेल में, है ना, सेल की जो बाहर की कक्षा होती है, और जो सबसे सेल क्या बोले तो बाहर की जो कक्षा होती है, और सबसे अंदर क्या होता है, एक प्रोटॉन होता है और एक न्यूट्रॉन होता है इसके अंदर। तो न्यूट्रॉन क्या होता है, वो एकदम न्यूट्रल रहता है, तो उसीलिए इसका आंसर हो जाएगा अनफीलिंग, ठीक है ना, option number C. Cursed, unkind और पैसिव, इसका मतलब आप जानते ही हैं। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं हमारे पास क्या है, we saw a scintillating fireworks. Fireworks क्या है, यानी कि जब आप खूब सारे वो जला देते हो, दिए जलाते हो या फिर आप फुलझड़ियां छुड़ाते हो, पटाखे फोड़ाते हो, तो वो भैया कैसा होता है, चमचमाता सा है, काफी स्पार्कल करता है। तो option number D is absolutely correct, ठीक है ना। लास्ट आज का क्वेश्चन देखते हैं, the agreement has been in effect for 20 years. जो एग्रीमेंट है यानी कि जो पैक्ट है, एग्रीमेंट यानी कि समझौता, पैक्ट, जिसको आप ट्रीटी भी बोलते हो, ठीक है ना, option number A is absolutely correct. और अगर आप अड्डा 24/7 की किसी प्रकार की हेल्प चाहते हैं क्लास ट्वेल्थ में, cuet में, तो आप जाकर के अड्डा 24/7 की वेबसाइट पर इस कोड को लगाएंगे S743, तो आपको 17% का डिस्काउंट मिलेगा। कितना डिस्काउंट मिलेगा? 17% का डिस्काउंट मिलेगा, जो कि आपके लिए बेनिफिशियल होगा। जितने भी आपको दाम दिखाए जाते हैं, जो भी आपको प्राइस दिखाया जाता है, अगर आपको कोई भी कोर्स परचेस करना है, whether it is CUET Mahapack, whether it is class twelfth, class eleventh, कोई भी आपको खरीदना है, किसी भी डोमेन का, किसी भी सब्जेक्ट का, आप बस ये कोड लगाइए S743 and you will get 17% discount तुरंत के तुरंत, ठीक है जी। चलिए उसके बाद आप लोग सब्सक्राइब जरूर करना। और मैं आप सबसे एक बात जरूर बोलता हूं और हमेशा बोलता हूं कि अगर आपको सेशन अच्छा लगा है तो प्यार मोहब्बत के साथ कमेंट जरूर करना, ठीक है ना। मुझे बताना कि आपने कितने क्वेश्चन के सही आंसर दिए और साथ ही साथ मुझे बताना आपको ये सेशन कितना हेल्पफुल रहा और आप अगले सेशन में क्या चाहेंगे, मैं उस पर भी विचार जरूर करूंगा। चलिए मिलते हैं अगले सेशन, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद। जब तक मेहनत करते रहिए और धुर्राटे करते रहिए।